Welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे। Rice Water या फिर कहें चावल के पानी से स्ट्रॉन्गर ब्यूटी इंग्रेडिएंट आपको नहीं मिलने वाला। आप आराम से अपनी किचन तक जाके इस बेसिक ब्यूटी इंग्रेडिएंट को अचीव कर सकते हो। ये बहुत ज्यादा पॉपुलर इंग्रेडिएंट है ऑलरेडी हमारे बालों के लिए। इसको थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स से यूज किया जाता था for stronger and healthy hairs, but आजकल ये स्किन ट्रीटमेंट में भी बहुत ज्यादा पॉपुलर हो चुका है। आपने देखा होगा मार्केट में कितनी ज्यादा Rice Water की डे क्रीम्स आ गई है, नाइट क्रीम्स आ गई हैं, फेस वॉश आ गए हैं। उसका मेन रीजन ये है कि जब हमारी स्किन की बात आती है, ये हमारी स्किन को टोन करने का काम करता है, स्किन को सूद करता है और एक बढ़िया वाला ग्लो ऐड करता है। रही बात बालों की, तो बालों को स्ट्रॉन्गर बनाता है, हेल्दी बनाता है। जो Rice Water है ना वो बहुत ही इजीली अवेलेबल और इनएक्सपेंसिव इंग्रेडिएंट है जो आप आराम से रेडी कर सकते हो। हम आज की वीडियो में आपको बताएंगे कैसे आप बेस्ट वाला Rice Water रेडी कर सकते हो जो बहुत बढ़िया रहने वाला है आपकी स्किन के लिए भी और हेयर के लिए भी। और साथ-साथ हम आपको दो ऐसे मैजिकल तरीके बताएंगे to use rice water for skin and hair. हम एक तरीका बताएंगे स्किन का और एक तरीका बताएंगे हेयर का। आपको आराम से अपने डेली रूटीन में अडेप्ट कर सकते हो और best skin, best glass skin और साथ साथ स्ट्रॉन्गर और हेल्दियर घर बैठे बैठे अचीव कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं how to achieve glass skin and stronger hairs with rice water. सबसे पहले हम आपको बताते हैं कैसे आप बेस्ट वाला Rice Water रेडी कर सकते हो। फिर हम आगे बढ़ने वाले हैं अपनी रेमेडीज की तरफ, बिकॉज आपका Rice Water अगर बेस्ट प्रिपेयर नहीं होगा ना तो रिजल्ट्स भी बेस्ट नहीं मिल पाएंगे। सबसे पहले आपको चाहिए होगा आधा कप राइस, आपने उसको एक बोल में ट्रांसफर करना है। अब सबसे जरूरी पार्ट होता है राइस को प्रॉपरली वॉश करना। एक और क्वेश्चन जो बहुत बार पूछा जाता है, आप कोई भी राइस यूज कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो आपके पास अवेलेबल है ना घर में वो वाला राइस आप यूज कर सकते हो। अब आपके पास है हाफ बोल ऑफ राइस, उसको आपने प्रॉपरली वॉश करना है, उसमें प्रॉपरली पानी डालो और हाथ से प्रॉपरली स्क्रबिंग करके उसको प्रॉपरली वॉश कर लो। आप दो बार इसको वॉश कर सकते हो ताकि प्रॉपरली डर्ट और इंप्योरिटीज निकल जाए। अब जो डर्टी वाटर ना उसको आपने प्रॉपरली सेपरेट कर देना है राइस से। अब जो आपके निकल कर आए हैं वो है बिल्कुल क्लीन राइस। अब आपने इसको ट्रांसफर करना है एक ग्लास कंटेनर में जिसको आप क्लोज कर पाओ, एक लिड होनी चाहिए उसमें। आपने सारा राइस उसमें ट्रांसफर कर देना है। अब आपने जितनी राइस की क्वांटिटी ली है उससे टू एंड हाफ टाइम्स पानी उसमें ऐड करना है और उसको आपने लीव ऑन कर देना है 12 से 24 घंटे के लिए। रात को छोड़ दो आराम से, 12 से 24 घंटे मिनिमम टाइम बता रहा हूं मैं, तभी राइस की सारी गुडनेस उसमें ट्रांसफर होगी। जैसे जब आप उठोगे नेक्स्ट मॉर्निंग आपका जो वाटर है ना वो मिल्की वाइट हो चुका होगा। अब आपने सेपरेट कर देना है राइस को और वाटर को, और जो निकल कर आया है ना वो है आपका मैजिकल Rice Water. इस Rice Water को आप एक स्प्रे बॉटल में ट्रांसफर कर सकते हैं या एक ग्लास बॉटल में ट्रांसफर कर सकते हैं, जिसपे स्प्रे लिड लगा लोगे तो बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए, यूजेज बहुत ज्यादा आसान हो जाएगी। अब आपने जब इसको ट्रांसफर कर लिया है, ये है आपका मैजिकल Rice Water जो आपने आज यूज करना है रेमेडीज के लिए। अब हम बढ़ते हैं अपनी वीडियो के साथ आगे और आपको बताते हैं कैसे आप इस मैजिकल Rice Water को यूज कर सकते हो for stronger hairs and beautiful skin. पहले बात करने वाले हैं बालों की, जो कि है नंबर 1 Hair rinse with rice water. Hair rinse करना बहुत बेसिक सा प्रोसेस लगता है, बट अगर आप हमारे बताए गए तरीके से करोगे ना, आपको मच बेटर रिजल्ट मिलने वाला है। सबसे पहले तो नॉर्मली अपना शैम्पू कर लो जैसे भी आप करते हो, उसके बाद आप अपना कंडीशनर भी लगा सकते हो अगर आपको आदत है, नहीं आदत तो कंडीशनर को मत लगाओ। जैसे आपने वॉश कर लिया, आपके बाल हल्के गीले होने चाहिए। जो हमने आपका स्प्रे में Rice Water फिल कराया ना, अपने बालों को सेक्शंस में सेपरेट कर लो। उस Rice Water को प्रॉपरली अपने बालों में बढ़िया ढंग से रूट्स पे स्प्रे करो, एकदम बढ़िया से स्प्रे कर लो, कोई भी पार्ट छोड़ो मत। जो आपने स्प्रे किया है इस Rice Water को आपने 10 से 15 मिनट के लिए लीव ऑन करके रखना है और थोड़ा सा आप मसाज कर सकते हो। जितना आप मसाज करोगे उतनी गुडनेस आपके बालों में जाएगी Rice Water की, और ये आपके ड्राई बाल, डैमेज बाल, स्प्लिट एंड्स, हर चीज पे वर्क करने वाला है और साथ साथ hair growth को बूस्ट करेगा और हेयर फॉल को कंट्रोल करेगा। अब ये Rice Water आपने लीव ऑन करना है और जो बचा हुआ Rice Water है ना आपका, उससे आप अपने बालों को प्रॉपरली रिंस कर सकते हो। देन आप नॉर्मली अपने बालों को पानी से वॉश कर सकते हो, आपको इसके बाद शैम्पू करने की कोई जरूरत नहीं है। जितनी भी गुडनेस है ना Rice Water की, आपके बालों में उस 10 से 15 मिनट में ट्रांसफर हो जाएगी। आपको पहले यूज में शाइनी बाल मिलने वाले हैं। ये इतनी जबरदस्त कंडीशनिंग करेगा ना आपके बालों में, आपको मजा आ जाएगा। आपको ऐसा लगेगा जैसे आप अभी अभी स्पा करा कर आए हो पार्लर से। ये स्पा वाली गुडनेस देता है। और इसके साथ साथ आप मन में ये जानते हो कि बिल्कुल 100% हर्बल इंग्रेडिएंट है, तो बिल्कुल टेंशन लेने की बात नहीं है, इसको कोई भी यूज कर सकता है। आपकी कोई भी एज है ना, छोटा बच्चा भी इसको यूज कर सकता है with no side effects at all. अब बात आती है कि आपको उसको कितना ऑफन यूज करना चाहिए। आप देखो इसको चाहो तो डेली भी यूज कर सकते हो, बट अगर आपको लगता है कि आपके बालों को हल्का सा ड्राई कर रहा है तो 2 से 3 बार हफ्ते में इसको यूज कर सकते हो। यूज करना तो बिल्कुल बेसिक सा काम है ही, जैसे नॉर्मली पानी डालते हो वैसे आपने इसको डालना है। और जरूरी नहीं है आपने शैम्पू करा है, कभी आपके बाल आपको लग रहा है क्लीन है और शैम्पू नहीं करना चाहते तो भी आप नॉर्मली Rice Water को स्प्रे कर सकते हो बालों में और पानी से रिंस कर सकते हो। जितनी भी गुडनेस है ना वो ट्रांसफर हो जाएगी आपके बालों में और आपको पहले यूज में मिलेंगे शाइनी, लस्ट्रस और बढ़िया हेयर्स। अब बढ़ते हैं आगे वीडियो के साथ और आपको बता दें skin benefits of rice water. हम आपके लिए रेडी करवाने वाले हैं skin lightening mask with rice water. Rice water के अंदर होते हैं amino acids, vitamin B, vitamin E और साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट्स, जो हमारी स्किन पे बहुत मैजिकल रिजल्ट्स डिलीवर करते हैं। यही तो रीजन है जो ब्रांड्स आजकल Rice Water को यूज करना शुरू हो गए हैं अपने प्रोडक्ट्स में, बिकॉज उनको पता है ये बेस्ट इंग्रेडिएंट है। बट एक चीज है, जब वो डालते हैं ना उसके अंदर होता है प्रिजर्वेटिव्स, तो कहीं ना कहीं गुडनेस किल हो जाती है। बट जो आप प्रिपेयर करने वाले हो, वाले हो ना वो बिना प्रिजर्वेटिव्स के होगा और बेस्ट रिजल्ट्स डिलीवर करेगा। मैं सबसे पहले आपको एक आसान सा हैक बता देता हूँ। आप एक छोटी सी बॉटल लो, जैसे आप नॉर्मल रोज वाटर आते हैं ना डाबर या किसी भी ब्रांड का, जब उसमें आधा रोज वाटर रह जाए उसमें आधा फिल कर दो Rice Water और प्रॉपरली उनको शेक कर लो। आप नॉर्मली उसको अपने फेस पे स्प्रे कर सकते हो, ये प्रॉपरली टोनिंग का काम करेगा और आपके फेस पे बढ़िया वाला ग्लो देगा। अब बढ़ते हैं आगे अपने मैजिकल मास्क की तरफ। ये बहुत आसानी से आप प्रिपेयर कर सकते हो, इतने इजी 3 इंग्रेडिएंट्स आपको बताऊंगा ना, और जो रिजल्ट्स मिलेगा वो नेक्स्ट लेवल का ही होने वाला है। सीधा आगे बढ़ते हैं रेमेडी की तरफ।
सबसे पहले आपको चाहिए होगा एक चम्मच एलोवेरा जेल, एक ग्लास बोल में डाल सकते हो। एलोवेरा जेल के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते हो, एक नॉन स्टिकी एक मॉइस्चराइजर का काम करता है, आपके फेस पे ग्लो ऐड करता है, एक्ने के निशान हटाता है और साथ साथ स्किन को एकदम सूद और रिलैक्स कर देता है। उसमें आपने ऐड करना है आधा चम्मच Rice Water. Rice Water की खूबियां मैं आपको बहुत बता चुका हूं आज की वीडियो में। प्रॉपरली इनको बढ़िया ढंग से मिक्स कर लो। उसमें आपने ऐड करना है पिंच ऑफ टर्मरिक। टर्मरिक के बारे में भी आप बहुत अच्छे से जानते हो, मैं कई बार अपने चैनल पे बता चुका हूं। टर्मरिक को भी थाउजेंड ऑफ ईयर्स से यूज किया जाता है। स्किन की जो भी मेजर समस्या होती है ना, डार्क स्पॉट हो गया, पिगमेंटेशन हो गया, डलनेस हो गया, टैनिंग हो गई, हर चीज ये हटाने का काम करता है। प्रॉपरली बढ़िया ढंग से मिक्स कर लो, आपका skin lightening beauty mask ready हो चुका है। इस मास्क को आपने पूरे फेस पे अप्लाई करना है। नेक को मत भूलना, हमारी नेक पे सबसे ज्यादा टैनिंग होती है। इस मास्क को आपने 10 से 15 मिनट के लिए लीव ऑन करना है। आप चाहो तो 20 मिनट तक इसको रख सकते हो अगर आपको टर्मरिक से कोई एलर्जी नहीं है। जैसे आपका मास्क सूखना शुरू हो जाए, आप इसको प्रॉपरली मसाज करके वॉश ऑफ कर सकते हो। पहले यूज में ऐसा नेक्स्ट लेवल वाला ग्लो आपके फेस पे देगा ना, जो फेशियल डिलीवर करता है ना 5 स्टेप के साथ, ये अकेले वो डिलीवर करने वाला है। और रही बात लॉन्ग रन में, ये लॉन्ग रन में आपके फेस से डार्क स्पॉट, पिगमेंटेशन, एक्ने के निशान, जो जिद्दी स्कार्स रह जाते हैं ना फेस पे, जिसके लिए आप बहुत चीजें ट्राई कर चुके हो और हट नहीं रहे हैं, उनको भी फेड करने का काम करेगा। अब बारी आती है इसको कितना ऑफन आपने यूज करना है। आप चाहो तो इसको मैक्सिमम हफ्ते में 2 बार यूज कर सकते हो, बट हफ्ते में एक बार तो आपने इसको यूज करना ही करना है। जब आप इसको 4 टाइम्स यूज कर लोगे ना, आपकी स्किन का बेस्ट वर्जन आपको दिखना शुरू हो जाएगा और बढ़िया वाला ग्लो आपके फेस पे आना शुरू हो जाएगा। आज ही ट्राई करो ये दोनों पावरफुल रेमेडीज और जो आपका रिजल्ट आता है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ। बहुत से व्यूअर्स वेट कर रहे होते हैं आपके फीडबैक का, तो जब भी आप ट्राई करते हो ना कमेंट जरूर किया करो कि आपको रेमेडी पसंद आई या नहीं आई। अगर पसंद नहीं भी आई ना तो भी जरूर बताया करो, बाकी व्यूअर्स को बताना बहुत जरूरी है कि रेमेडीज कितनी पावरफुल है और कितनी इफेक्टिव है। एक जरूरी सवाल का मैं जवाब और दे देता हूं, Rice Water को आप कितने लंबे समय तक स्टोर कर सकते हो। अगर आप देखो रूम टेम्परेचर में रख रहे हो, वेदर चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा, तो आप Rice Water को 24 आवर्स तक स्टोर कर सकते हो आराम से, बट रूम टेम्परेचर में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा गर्म रूम हो, नॉर्मल रूम टेम्परेचर में 24 घंटे कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बट अगर आपके पास रेफ्रिजरेटर का ऑप्शन है तो आप आराम से एक हफ्ते तक Rice Water को स्टोर कर सकते हो। अब बारी आती है सबसे जरूरी बात की, कुछ चीजें ना बांटने से बढ़ती हैं, जैसे कि खुशियां और दूसरा हमारी वीडियो। अगर आप हमारी वीडियो शेयर करोगे ना अपने फ्रेंड्स के साथ, उससे हमारी फैमिली बड़ी होगी और हमारी फैमिली बड़ी होगी तो हम आपके लिए और नेक्स्ट लेवल वाली वीडियोस लेकर आते रहेंगे, जो आपको बहुत ज्यादा बढ़िया ढंग से होम रेमेडीज को यूज करने का तरीका भी बताएंगे। और रही बात कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट की, हम आपको बेस्ट कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट भी बताते रहेंगे कि कौन सा आपकी स्किन टाइप के लिए बेस्ट रहने वाला है। तो बिल्कुल भी देरी ना करो, वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.